दोस्तों कहीं ना कहीं आपने जरूर सुना होगा कि आप अपने ना यूपीआई application जैसे कि Google Pay, फोन पे, पेटीएम और भी बहुत सारे application हैं, तो वहां पर आप अपने credit card को लिंक करके पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन गाइस पूरी बात आपको कोई नहीं बताएगा। अब देखिएगा, यहां मेरे पास एक रुपी का credit card है और ये मेरे पास जो credit card है वो है टाटा नियो HDFC bank का credit card, ठीक है। और गाइस कैसे आपको अपना credit card को Google Pay UPI application में लिंक करना है इस वीडियो में आप जानेंगे। साथ ही साथ में आपको पेमेंट कैसे करनी है, कहां कहां आप पेमेंट कर सकते हैं, कहां कहां नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा है ना आपको कार्ड कैसे बनवाना रुपी का फ्री में, लाइफ टाइम फ्री कार्ड होता है ये, और सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। बस शर्त है गाइस आपको वीडियो को पूरा ध्यान से देखना है ताकि आप कोई भी जानकारी यहां पर जो है मिस ना कर सको, आपको पूरी इंफॉर्मेशन मिल सके। Because YouTube पे बहुत सारी वीडियोस आपको मिल जाएंगी, लेकिन आधी अधूरी जानकारी में ना मजा नहीं आता है ना, तो पूरी जानकारी आपको मिलेगी, बस वीडियो को ध्यान से देखना। हेलो गाइस, मेरा नाम नवीन है, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल humsafar tech. तो चलिए सीखते हैं। अपने मोबाइल फोन पर सबसे पहले Google Pay ऐप को ओपन कर लेंगे। अगर आपने अब तक Google Pay ऐप को यहाँ पर डाउनलोड नहीं किया है तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Google Pay ऐप का लिंक मिल जाएगा, डायरेक्टली आप वहां से जाकर ऐप को डाउनलोड कर लेंगे। उसके बाद अपने मोबाइल नंबर से आप जो है यहाँ पर लॉगिन हो जाएंगे। अब आपको अपने credit card को लिंक करने के लिए सबसे ऊपर आपको नजर आएगा एक प्रोफाइल का आइकन, आपको इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर आपके सामने नजर आएगा सेटअप पेमेंट मेथड। तो यहाँ पर गाइज आपको नजर आएगा bank account, RuPay credit card और यूपीआई लाइट। अगर आप credit card को लिंक करना चाहते हैं रुपी का तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे rupay credit card के ऊपर। अगर यहाँ पर ऑप्शन नहीं आता है तो आप डायरेक्टली जो है बैंक अकाउंट के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने इस तरीके से ऑप्शन आएगा। तो अभी फिलहाल हमारा सिंगल बैंक अकाउंट यहाँ पर लिंक है। अभी हमें अपने रुपी का credit card को लिंक करना होगा और याद रखिएगा आप सिर्फ अपने रुपी के credit card को लिंक कर पाएंगे, यहाँ पर लिखा रहता है रुपी। और गाइज आपको फ्री में घर बैठे कैसे पाँच मिनट में अपना rupay credit card बनवाना है, इस पर मैंने कंप्लीट वीडियो बनाया हुआ है। अगर आपको देखना है तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप उस वीडियो को बाद में जरूर देखिएगा। तो हमें सिंपल लिंक करना है तो हमें क्लिक करना होगा add RuPay credit card on UPI. जैसे क्लिक करेंगे अब आपको बताना होगा कि जो आपका credit card है वो कौन से बैंक का है। तो हमारा है भाई HDFC bank का, तो हम क्लिक करेंगे, यहाँ पर सर्च करेंगे HDFC bank RuPay credit card. अब यहाँ पर ना आपको एक एसएमएस भेजा जाएगा, यहाँ से यहाँ से आपके बैंक को वेरीफाई किया जाएगा। तो यहाँ पर वेरिफिकेशन नंबर हो रहा है, यानी कि आपके नंबर को अभी वेरीफाई किया जा रहा है। और अभी आप देख पाएंगे हमारा यहाँ पर जो है कार्ड सक्सेसफुली जो है लिंक हो चुका है। वो इसलिए हुआ दोस्तों क्योंकि हमने पहले से यहाँ पर जो है एक बार लिंक किया था, उसके बाद डिलीट किया था। जब आप पहली बार अपने कार्ड को लिंक करेंगे ना तो आपके सामने ऑप्शंस कुछ और आएगा। चलिए हम HDFC bank credit card के ऊपर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको नीचे नजर आएगा फॉरगेट यूपीआई पिन, तो मैं आपको फॉरवर्ड करके दिखाता हूँ। तो जब आप पहली बार यहाँ पर लिंक करेंगे ना तो आपके सामने कुछ इस तरीके से आएगा ऑप्शन। आपको अपना कार्ड को वेरीफाई करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको सबसे पहले अपना credit card के लास्ट के सिक्स डिजिट आपको एंटर करने होंगे और जो भी एक्सपायरी मंथ और ईयर है आपके कार्ड का उसको एंटर कर लेंगे और उसके बाद यहाँ से करेंगे नेक्स्ट। तो चलिए मैं आपको लाइव करके दिखाता हूँ नेक्स्ट। और यहाँ पर जो है आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। अभी यहाँ पर ना गाइज आपके बैंक की तरफ से आपको एक ओटीपी मैसेज भेजा जाएगा, वन टाइम पासवर्ड। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिलअप करना होगा और नीचे से आपको करना पड़ेगा सबमिट। सबमिट करते ही यहाँ पर आपको अपना जो भी credit card का पिन है उसको आप यहाँ पर एंटर कर लेंगे। हमने पिन एंटर कर लिया है, हम करेंगे उसके बाद सबमिट। अब आपको यहाँ पर चार नंबर का अपना एक नया यूपीआई पिन बनाना होगा। यूपीआई पिन आप, आप कुछ भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बट किसी को शेयर बिल्कुल मत कीजिएगा। उसके बाद करेंगे सबमिट। दोबारा से जो अभी हमने यूपीआई पिन बनाया था उसको आप दोबारा एंटर करेंगे, कंफर्म करेंगे और यहाँ पर करेंगे सबमिट। सबमिट करते ही आपको थोड़ा सा यहाँ पर वेट करना होगा। उसके बाद आपका credit card यहाँ पर इस तरीके से लिंक हो जाएगा। चलिए अब बात करते हैं कि आपको अपने credit card से UPI payment कैसे करनी है। चलिए हम बैक होम पेज पे आएंगे। पेमेंट करने के लिए आपको सिंपली क्यूआर कोड को स्कैन करना होता है, तो स्कैन एंड क्यूआर पे हम क्लिक करेंगे। अब गाइज जब भी आप ना कहीं शॉप में जाते हैं या किसी अपने दोस्त यारों को पैसा भेजते हैं तो इस तरीके से क्यूआर कोड आपको नजर आता होगा, तो आपको सिंपली इसको स्कैन करना होता है। बट यहाँ पर एक प्रॉब्लम आती है, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। मान के चलिए मुझे यहाँ पर सौ रुपये ट्रांसफर करने हैं और यहाँ पर मैं करता हूँ ओके। अब यहाँ पर हमें सेलेक्ट करना होगा अपने कार्ड को, यानी कि हमने हमारा credit card का यहाँ पर ऑप्शन ही नहीं आ रहा है। वो इसलिए दोस्तों क्योंकि ये जो क्यूआर कोड है ना ये मेरे दोस्त का है। अब मुझे जो क्यूआर कोड पे पेमेंट करनी पड़ेगी वो करनी पड़ेगी बिजनेस वाले पे। तो देखिएगा ये हमारे पास एक और क्यूआर कोड है और ये है बिजनेस का क्यूआर कोड है। तो गाइज आप बिजनेस का क्यूआर कोड खुद से ही बना सकते हैं, चाहे तो आप किसी भी दुकान में जाकर, पेट्रोल पंप में जाके आप वहां से पेमेंट कर पाएंगे। यानी कि आप पर्सनल अकाउंट में किसी भी क्यूआर कोड पे पैसा नहीं भेज पाएंगे, आप सिर्फ उन्हीं क्यूआर कोड पे पैसा भेज पाएंगे जिन्होंने अपना जो है बिजनेस अकाउंट बनाया हुआ है। ठीक है, तो अभी मैं आपको बैक करके दिखाता हूँ और दोबारा से इसको स्कैन करके दिखाता हूँ लाइव। मैं करता हूँ इसको क्यूआर कोड स्कैन और यहाँ पर मैंने स्कैन किया। अब मैं करता हूँ सौ रुपये ट्रांसफर, मैंने किया ओके। और यहाँ पर देखिएगा हमारा यहाँ पर ऑप्शन आ चुका है HDFC bank का credit card का, है ना। तो यहाँ पर जो है आपको सिर्फ बिजनेस ही क्यूआर कोड पे आप पेमेंट कर पाएंगे। जैसे हम पे करेंगे, लोकेशन की परमिशन को अलाउ करते हैं और जो भी हमारा यूपीआई पिन है उसको एंटर करेंगे, सबमिट करेंगे। और अभी आप देख सकते हैं कि हमारा इजीली यहाँ पर जो है सौ रुपये हमारे credit card के थ्रू पेमेंट हो चुका है। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से अपने Google Pay में अपने credit card को लिंक करके पेमेंट कर पाएंगे।